Hello everyone, today we will solve some students problem, class 7th exercise 5a, किसी ने पूछा है मुझसे, example number 18, on page 90, R.S.A.G.WALF में, okay, and the example है, हमें simplify करना है, है, simplify, 10 into 5 raised to the power n minus 1, plus 1 है, n plus 1, plus 25 into 5 raised to the power n, upon 3 into 5 raised to the power n, plus 2, plus 10 into 5 raised to the power n, plus 1, यह question है, इसको हमें simplify करना है, तुस चलिए, solution हीं से start करते हैं, दवारत आनी जिरू होती है, यह question हो गया, इसके नीचे करते हैं, यह power n, यह power n plus 1, यह n plus 2, यह n plus 1, अगर किसी तरह सारी power, यह तो n में convert हो जाए, यह n plus 1, यह n plus 2 में, है न, तो वो common आ जाएंगी, और question easy हो जाएगा, और इसमें हम n, n plus 1, n plus 2, तीनों में convert कर सकते हैं, तो बड़ी maximum convert करके देखें, वो करते हैं, यह n plus 2 कैसे हो सकते हैं, अगर एक 5 और आ जाए, तो इस 10 को break कर लेंगे, क्या करेंगे हम, 10 को हम क्या ले सकते हैं, 2 into 5, 10 है, वाकि जो भी कुछ है वो लिख लो, into 5 raise to the power n plus 1, ओके, पिलस, यहाँ 2 कम पड़ रही है, और 25 का मत्तब क्या है, 5 into 5, into 5 की power n, यह है, 25 को न ब्रेक कर लेंगे, 5 into 5 में, upon, 3 into 5 raise to the power n plus 2, ओके, प्लस, 10, जैसे यहाँ ब्रेक कर रहा था 10 को, इसकर है, 10 को ब्रेक कर लो, 2 into 5, into 5 की power n plus 1, अब यहाँ देखना, यह क्या हो गया, 2 into 5 का मत्तला, 5 की power 1, है न, अब 5 into 5, तो क्या होता है, power will be at, तो क्या हो जाएगा, 5 की power यह हो जाएगा, n plus 1 और plus 1 यह हो जाएगी, clear, plus 5 into 5 क्या है, 5 की power 2, into 5 की power n, मैं डारेक लिख सकता था, क्योंगे पूछा है, तो मैं step by step, 5 plus की power n plus 2 अब डारेक लिख सकते यहाँ, n plus 2, यह तो सेम उताली हमने, plus 2 into, यहाँ 5 का मत्तला, 5 की power 1, सिंगल है तो, फिर यह भी क्या हो जाएगा, 5 की power, m into n क्या होता है, 5 की power, power, power add हो जाती है, तो n plus 1 यह, और plus 1 यह, यह n है न, तो फिर गलावर हो गया, सब, ओके, तो next step में देखिए, क्या हुआ यह, 2 into 5 की power, 1 plus 1 कितना होगे, n तो यह है, plus 1 plus 1 plus 2 होगे, plus 5 की power, 5 की power, 2 into 5 की power, and power add हो जाती है, तो 5 की power का add होती है, जब base save हो, 5 into 5 save है, तो power add हो जाती है, upon 3 into 5 की power, n plus 2, first term तो यह है, plus 2 into 5 की power, n plus 1 plus 1, तो plus 1 plus 1 कितना हो, plus 2, n यह है, तो 5 की power, n plus 2, इससे हुआ क्या देखो, 5 की power, n plus 2, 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 तो नुमिनेटर में से हमने 5 की power, n plus 2 ले लिया, common, इस first term में तो भाहर चला गया, common चला गया, क्या बच्छा, only 2, plus, यह पूरा भाहर चला गया, तो क्या हो गया, only 1 बच्छा, 0 मत लेगती है, बहसे बच्छे 0 लेगती है, ऐसा गर उड़ जाता है, ओके, इसी तरह है, डिनुमिनेटर में 5 की power, n plus 2, common आगया, first term में, bracket लगा है, first term में, क्या बच्छा, 3, और यह second term में यह भाहर common चला गया, क्या हो च्छा, plus k, 2, अब देखो, नुमिनेटर और डिनुमिनेटर में, common जो भाहर है, bracket से 5 की power, n plus 2, 2, 5 की power, n plus 2, same है, यह cancel, यह add कर लो, answer आग गया, 2 plus 1, 3, और 3 plus 2, is equal 5, तो यह था, example 18, page number 90, class 7, rs, अक्वाल में, मैं आज कमेंट पढ़ रहा था, तो किसी ने का था, कि sir, example 21 कर रहा था, इसे भी कर दीजिए, तो यह हो गया है न, एक question और करते हैं, example number 20, example 20, same page पर, page number 90 पर ही दे रखा है, rs, अक्वाल में, 5 एक से से पहले, और question यह है, if 25 raised to the power, n minus 1, plus 100, is equal 5 raised to the power, 2, n minus 1, तो find the value of n, तब हमें value find कर दीए, n की, okay, solution question अतार लेते हैं, 25 raised to the power, n minus 1, plus 100, is equal 5 raised to the power, 2, n minus 1, अब देखो, 25 का होता है, 5 का square, होता है, लेख दूँ, 5 एक से 5 का square, तो 5 का square, यह पावर, चला है, यह लेख दे रहे हैं, यह थी जल्दी क्या है, 25 पावर, इसकी पावर है, n minus 1, पिलास 100, is equal 5 की पावर, 2n minus 1, अब देखो, पावर का पावर में multiple हो जाएगा, तो 5 raised to the power, 2 का अन्दा multiple कर दें, 2n minus 2 बंजा, यह 2 आ गया, पिलास 100, is equal 5 raised to the power, 2n minus 1, ओके, तो देखो, 100, is equal, इसको हम राइटन से लेएं, तो minus का हो जाएगा, 5 raised to the power, 2n minus 1, तो यह है, इसको अंदर लेगए, तो minus 5 raised to the power, 2n minus 2, ओके, तो मैंने देखो, अब देखो, step by step परूँँगा, जिससे क्या आपको समझ मैं अच्छे से, तो 100, is equal 5 raised to the power, 2n minus 1, minus, यह 2n minus 1, यह 2n minus 2, तो दोनों को हम सेम करनें, पावर को, है न, वो कैसे होगी, देखिए, इसे हम लिए सकते हैं, 5 raised to the power, 2n minus 1, और minus 1, देख सकते हैं, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, 5 raised to the power, 2n minus 1, minus 5 raised to the power, 2n minus 1, into, 5 ती power minus 1, वोई, m into n होता है, m into m है, तो power add हो जाती है, 1 की power m, into 1 की power n, this plus this ही तो होगी, तो इसको ऐसे लिख लिए हमने, अब, क्या हुआ से यह फाइदा हुआ, आप लोगों गोगों इसली समझ माज़ागा, और कुछ नहीं, 2n minus 4, हमने दोनों में common ले लिया, यह भी भार, यह भार तो यहां तो बन बच्चा, और यहां क्या बच्चा, खाली इतना, क्योंकि यह तो भार चला गया, यह नहीं क प्लस हो जाती है, इसको solve कर लो, solve से मतला है LCM लेकि हम subtract कर ले थे, 5 raised to the power 2n minus 1, 1 का मतलब 1 upon 1 होता है, और 1 of 5 का LCM आ गया 5, 1 का divide 5 है 5 times, 5 बन जा 5, और minus 1, clear ना, तिह क्या हुआ, यह हो गया, 100 is equal 5 raised to the power 2n minus 1, into 5 में से 1 गया, 4 upon 5, cross multiple कर ले, तिह हो क्या, 100 into 5, और 4 upon में जाएगा, इस equal 5 raised to the power 2n minus 1, 4 से 125 बर cancel, तो 25 मतलब 5 into 5, और 5 यह already है, यहां equal में क्या 5 raised to the power 2n minus 1, 5 into 5 into 5, 5 का 3 times multiple है, यहने क्या 5 raised to the power 3, और यह क्या है, 5 raised to the power 2n minus 1, जब base same हो, तो power यह same होती है, तो equal रगदो, this implies 3 power को equal रगदे रहे, 3 equal किसके होगी, 2n minus 1k, है ना, तो 3 is equal 2n minus 1, तो 3 plus minus 1 को जब राइटने साइड में लेंगे, प्लस का हो जाएगा, 2n, 3 plus 1, 4 is equal to 2n, तो value of n is 4 upon 2, तो n is 2, ओके, तो मुझे उम्मीद है, जिन्होंने भी पूछेते हैं, उनको वहत अच्छे से समझ में आ गए होगे, अगर आप लोग पहली बार चैनल से जुड़े हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें, साथी साथ बैल आइकन को जरुपूस कर लें, जिससे कि मैं इसकी अगली वीडियो जब भी अप्लोट करूँगा, वो आपकी निस नहीं हो की, और आपकी जो भी प्रॉलम ह आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसको उसी दिन दूर कर लेंगे, पूल की कोशिस करूँगा, फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, थैंक यू, हैवा नाइस टेए